स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा तीन की ब्रिज कार्य पुस्तिका पहल दो का Endline Assessment. जी हाँ स्टूडेंट्स, हम करने वाले हैं समग्र मूल्यांकन। हमने हमारे सारे असेसमेंट, सारे कार्यपत्रक और आकलन पत्रक ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया। अगर आप नहीं देखे हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगी, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाइए, उसकी लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। वहाँ पर जाकर आप सभी कार्यपत्रक और आकलन पत्रक मिल जाएंगे आपको, वहाँ से आप कर सकते हैं। सभी तीनों विषयों के, इंग्लिश और हिंदी के ऑलरेडी पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं, उसकी लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम कक्षा तीन गणित का समग्र मूल्यांकन। नीचे दिए गए बॉक्सों में से जो लुढ़कने वाले वस्तु हैं उन पर तो गोला, गोले का निशान बनाना है, सरकने वाले पे तारे का। तो देखिए लुढ़कने वाला एक तो गिलास है और एक तरबूज है। बाकी देखिए किताब सरकने वाली है और ईंट भी सरकने वाली है, इन पर स्टार लगा देंगे। अब देखिए पहली हल करनी है। मेरे चार कोने हैं, चार बराबर भुजाएं हैं, मैं कौन सी आकृति हूँ? वर्ग। शून्य कोने शून्य भुजाएं कौन सी आकृति हूँ? वृत्त। वृत्त मतलब कि गोला। मेरे चार कोने हैं, चार भुजाएं हैं, आयत। अगर चार बराबर भुजाएं लिखते हैं तो वर्ग आता है, चार भुजाएं लिखते हैं तो आयत आता है। तीन कोने तीन भुजाएं कौन सी आकृति? त्रिभुज। प्रश्न नंबर तीन देखिए, दिए गई संख्याओं के नाम पर सही का निशान लगाना है। अठहत्तर, सात आठ, नवासी, आठ नौ, बावन, पाँच दो, पचपन, पाँच पाँच, अट्ठाईस, दो आठ। अब देखिए दी गई संख्याओं में छूटी हुई संख्या लिखनी है। बीच में बाईस आ जाएगा, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौहत्तर, पिचहत्तर, छिहत्तर, पिचहत्तर आएगा, बानवे, तिरानवे, चौरानवे, तिरानवे आएगा, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, बत्तीस आएगा। दी गई संख्याओं से ठीक पहले वाली संख्या चौवालीस से पहले तैंतालीस, सतहत्तर से पहले छिहत्तर, अट्ठावन से पहले सत्तावन, पचानवे से पहले चौरानवे, बयासी से पहले इक्यासी। दी गई संख्याओं को आरोही क्रम में बताना है या फिर बढ़ते हुए क्रम में। तो देखिए बढ़ते हुए क्रम का मतलब छोटी संख्या पहले आएगी, सबसे छोटा कौन है? पच्चीस, इससे बड़ा उनतीस, उससे बड़ा छियालीस, फिर अट्ठावन, फिर पचानवे। अगले में सबसे छोटा कौन है? देखिए चौंतीस है, फिर बावन आएगा, फिर चौहत्तर, फिर नवासी, उन्यासी, फिर इक्यासी। अब देखिए स्टूडेंट्स दी गई संख्याओं को घटते हुए क्रम में बढ़ाएंगे। घटते हुए क्रम का मतलब होता है बड़ी संख्या पहले आएगी, सबसे बड़ा कौन है? तिरासी, इससे छोटा बहत्तर, फिर उनसठ, बावन और तीस। इसी प्रकार ख में देखिए सबसे बड़ा अस्सी, इससे छोटा तिरसठ, इससे छोटा इक्यावन, इससे छोटा सैंतीस, फिर बीस। अब देखिए मिलान करना है, पाँच इकाई नौ ढाई, क्या हो गया स्टूडेंट? पचानवे, पचानवे नब्बे प्लस पाँच, छः ढाई आठ इकाई अड़सठ, साठ प्लस आठ, सात इकाई नौ ढाई मतलब कि सत्तानवे नब्बे प्लस सात, चार इकाई सात ढाई, चार इकाई सात ढाई हो गया हमारा चौहत्तर, सात और चार। ये स्टूडेंट यहाँ पे मिला हुआ है, इसको इधर कर देंगे। सत्तर प्लस चार, छः ढाई चार इकाई चौंसठ, साठ प्लस चार, तीन ढाई तीन इकाई तीस प्लस तीन तैंतीस। तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का विस्तारित रूप लिखना है। तो सब तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है नौ सौ निन्यानवे, तो नौ सौ प्लस नब्बे प्लस नौ, छोटी होती है सौ, तो सौ का विस्तारित रूप सौ ही रहेगा। अगला देखिए संख्या पाँच सौ तेरह में इकाई और सैकड़े के अंकों को परस्पर बदल परस्पर बदलने से जो बनने वाली संख्या है उसे हमें शब्दों में लिखना है। ये शब्द है, यहाँ पे ये भाव दो लिख रखा है, इसकी जगह शब्दों आएगा। देखिए पाँच सौ तेरह लिखेंगे, पाँच सौ तेरह में इकाई और सैकड़े को बदलेंगे तो क्या बनेगा तीन सौ पंद्रह। तो इस प्रकार हिंदी में लिखेंगे हम स्टूडेंट शब्दों में तीन सौ पंद्रह। अब देखिए जोड़ कर मिलान करना है, जोड़ेंगे क्या बना एक सौ बीस, एक सौ बीस कौन है सौ प्लस बीस, जोड़ेंगे क्या बनेगा चौंसठ, चौंसठ कहाँ पे है पचास प्लस चौदह, जोड़ेंगे क्या बनेगा अड़सठ, किससे मिलाएंगे ऊपर वाले से चालीस प्लस अट्ठाईस से। अब देखिए खाली संस्थान को मैं सही जोड़कर हमें उत्तर लिखना है। पैंतालीस प्लस छिहत्तर एक सौ इक्कीस, चौंतीस प्लस अड़सठ एक सौ दो, उनहत्तर प्लस साठ एक सौ उनतीस, इक्यावन प्लस अट्ठाईस नवासी उन्यासी, उन्यासी प्लस चौबीस एक सौ तीन, तीस प्लस आठ अड़तीस, चालीस प्लस सतहत्तर एक सौ सत्रह, छप्पन प्लस अट्ठारह चौहत्तर, उन्यासी प्लस बाईस एक सौ एक। हल करना है। बाईस में से पंद्रह गए सात, अस्सी में से क्या जाएगी पैंसठ आए पंद्रह, साठ में से अट्ठारह गए तो बयालीस, छियानवे से क्या जाएगी अठहत्तर आए अट्ठारह। अब देखिए शालिनी के पास हैं सत्तर रुपये, संध्या ने उसे अड़तीस रुपये और दे दिए। बताइए शालिनी के पास कुत्ते कितने रुपये बचे? तो स्टूडेंट दोनों को जोड़ देंगे एक सौ आठ उत्तर आएगा। दिए गए बॉक्स में बराबर बांटना है, तो ये दस सेब हैं तो दो बॉक्स में कितने बटेंगे पाँच प्लस पाँच। एक माला पंद्रह फूल लगे हैं, पाँच फूल पाँच मालाओं में कितने होंगे पाँच गुना पंद्रह कर देंगे पचहत्तर फूल लगेंगे। बॉक्स में दिए गए महीनों को गोले में दिए गए दिनों से मिलान करना है स्टूडेंट्स। सबसे पहले इकतीस से कौन कौन से महीने लगेंगे दिसंबर, मार्च, अक्टूबर, जुलाई।
तो स्टूडेंट्स कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए चार दिसंबर, मार्च, अक्टूबर, जुलाई इकतीस दिन होते हैं इसमें। तीस से मिलने वाले कौन से हो जाएँगे? अप्रैल और सितंबर। अट्ठाईस और उनतीस से फरवरी को मिला देंगे। अब देखिए स्टूडेंट्स प्रश्न नंबर सोलह, तन्मय ने पचानवे रुपये में से पैंतीस रुपये खर्च कर दिए, बताइए कितने रुपये बचे? घटा देंगे, साठ उत्तर आएगा। हल्की से भारी के क्रम में बताना है। सबसे हल्का है बेर, इससे थोड़ा भारी अमरूद, सबसे भारी तरबूज। इनमें सबसे हल्का चौक, थोड़ा भारी डस्टर, सबसे भारी बस्ता। इनमें सबसे हल्का गिलास, थोड़ा भारी जग, सबसे भारी घड़ा। पैटर्न को पूरा करेंगे, तीन फूल, चार फूल, पाँच फूल, छः फूल बनाएँगे, सात फूल बनाएँगे, आठ फूल बनाएँगे। स्टार है छः, पाँच, चार, कम हो रहे हैं, यहाँ तीन आ जाएँगे, यहाँ दो, यहाँ पे एक। संख्या को देखकर पैटर्न को पूरा करेंगे, दो, चार, छः, प्लस दो हो रहे हैं, यहाँ आठ आ जाएगा, दस, यहाँ बारह। पाँच, दस, पंद्रह, प्लस पाँच हो रहे हैं, पंद्रह प्लस जोड़ेंगे, पाँच करेंगे, बीस, फिर पाँच जोड़ेंगे, पच्चीस। दिए गए तालिका में से लिखे गए अंकों के आधार पर नीचे प्रश्नों के उत्तर देने हैं स्टूडेंट्स। एक के कितने अंक हैं? एक तीन बार है, दो देखेंगे हम, दो चार बार आया है, तीन पाँच बार आया है, चार चार बार आया है, पाँच चार बार आया है, छः तीन बार आया है। तो देखिए कौन से अंक सबसे कम है? एक तीन बार, एक तीन बार आया है, या फिर आप इसमें छः भी कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पे छः भी लिख, यहाँ पे छः भी लिखना है, सबसे कम दोनों तीन तीन है। सबसे ज़्यादा अंक किसमें है? सबसे ज़्यादा तीन में है, तीन लिखेंगे। यहाँ पे यहाँ पे मिस्टेक है, यहाँ पे ये मैंने पहले ही काट दिया है आपको, आपको भी काट देना है, ये लिखना नहीं है। पाँच कितने हैं? पाँच हमारे चार हैं। छः कितने हैं? छः हमारे तीन हैं। तो स्टूडेंट इस प्रकार तो हमारा संपूर्ण समग्र मूल्यांकन कक्षा तीन गणित का। इसी प्रकार से और भी वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो जुड़ रहिए चैनल से, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।